हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं अबच्छिण …जया मैं बाएं कारby से न Europay में बाएं अबच्छिण आतकर शेया, य допwegen केरें अवि Peak के विर्णी केरें , वहीं देता है वणलिए कोक्षा है, खान से व हैं अभाण वेदाउने को punishment जली जली पंगाज क्षिस्ट ने रिलेंस कुछ नहीं होगा अजिए अजिए कोशिश करा हूं रिलाक्स होने के पर पताने एक अजयमी से बेचाहिनी है जब तक अभजीत खोश में नहीं आ जाता ये एक टेंशिन बनी रहेगी नार्स ना वो एक सी आईडी ओफिसर एडमेट है वो कहा है कैसा है अभीजीत? वो ठेक तो है ना? तुम मेरे अभीजीत से है नहीं, उसका ट्रीटमेंट चल रहा है अंदे अभीड तक ट्रीटमेंट चल रहा है? वाखवार ट्रीट हो जाएगा ना? रिलक्स कुछ नहीं होगा अभीजीत को, कुछ नहीं होगा उसे हम? आप एले है अभीजीत? कैसे ती तब्यद? अरिका, हम लोग डॉक्टर हैं डॉक्टर सेना, तुम जानती होना, साइंस कभी भी अपनी उमीद नहीं छोड़ती है अखरी बल तक नहीं हम? अभी डॉक्टर आएगा? हम उसे पूचेंगे, लेकिन निश्वास रखो अभीजीत को कुछ भी नहीं होगा अभीजीत कर दो किते हैं आएगा शेखा बल्द्रवचा र आएगा अब जीत कर दो चाहरे है हम वो खत्रे से भाहरे क्या भलाता है नहीं? आएगा मैं अन्दर जाहकी मिल क्याता हूँ आज़े अब हुश्श नहीं आया है अच्छा, कब तक होश में आजाएगा वह यही कोई दो तीन घंटे में? डोक्टर, हाँ, प्लीज एक पर उन्हें बेख सकते हैं देखे, अभी मिलने से कोई फाइदा नहीं, अभी वह होश में नहीं है इसे, डोट सब, किस चीज ने काटा अभीजीत को? देखे, काटा तो किसी जंगली केड़ी नहीं था, लेकिन ये कीड़ा कौन सा था ये मैंने ही कह सकता हाँ, इतना जरूर है कि ये कीड़ा था बहुत जहरीला अगर अभीजीत जी वक्त पर यहां नहीं पहुंचनी तो कुछ भी हो सकता था इस कमाल है यार ऐसा कौन सा कीड़ा था जिसका जहर इतना पावरफुल था के अभीजीत की जान खत्रे में पड़ गई? द्या, नहीं पर चेक करता हूँ आरे का रिक्स कुछ नहीं होगा आवीजीत को मेडिकल प्रोफेशन में इंसाम को अपने एमोशन पर काभू रखना पड़ता है है ना? गट यह देखा राके बास जहरी ला किड़ा था पुरा हाथ सूच गया है अगर जहरी ले किड़े ने काटा है तो कहीने कहीने दंग तो होगा आंदा हम यह है वो कीड़े का जहरी ला डंग तया तया मैंने यह यह कीड़े का डंथ निकाल लिया है अभीजीत की बाड़ी में से एक काम कलते हैं हम इसे लैब में ले जाते हैं पता लगाते हैं अखिर यह है कौन सा कीड़ा जो इतना सहरी ला है हम जा कंदर का I hope यह सहरी ला कीड़ा किसी और को ना काट ले कर दो यह कर दो यह कर दो यह कर दो यह हुआ ए करदा है कर दो कर दोट कर दोफे यह यह कर दो कि अजीब सी जगह यार कोई गाड़ी भी नहीं दिखती कि लिफ ले ले थोड़ा इंतजार करते हैं कोई ना कोई आ जाएगा इंतजार करने से कुछ नहीं होगा मुण्न कोब लाउए जाधा हो जुगें वैसे भी इतना बेंकर जंगर सब कुछ है जीपसा हारि मैं काम करता हूं में दुबारा से कोसिस करता हूं तो सब गाड़ी चालिए हो जाए हाँ ठीक है देख लगता इसे किसे जरी ले किडियन कटा है एंबलो इसको फोन कर जल्दी जल्दी कर अलो इस गंगल में इंड़ाइब कर नहीं आ रहा है थी जटीन अगी को हुआ हां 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 यह आवास कैसी है हायत अवास तो मुझे भी आई इतने जारे बिच्चु सर जिस आदमी ने हमें इंफॉर्म किया तो यहां पे हैं नहीं कि चला जाओगा और सर यह तीनों इतनी सूंसान जगे पर कर क्या रहते हैं हो सकता है इनकी गाड़ी खराब हो गई हो स्टार्ट करके देखो स्टार्ट होती है यह नहीं कि यह देखो शरीर पर काटने का ठीक वैसा ही निशान है जैसे अब जीत के था मतलब इन तीनों लड़कों को भी उसी कीडे में काटा होगा तो रभजीत के साथ यह हाथसा यहां से पच्छी किमेटर दूर वाता है अगर यह कीड़ पूरे शेर में फैला हुआ हुआ है तो आम आदमें के खत्रा हो सकता है हम आद में आद में अगम का वाइसा ही निशान है का अ अ कि हमने स्कुला अप्रियन अगर शेंग को जाओ आप झाल, पुरुवे, जा हुआ है? और यह देखिए, इसके गले पर, यहापँ डंग का निशान और इसके हातों पर, इसके हातों पर किसी के उल्यों के निशान स्पेड़ों के निशान से उल्झ कर देखो अगर मैच नहीं होता है तो इसका मतलब है यहाँ कोई और इथा आपका अंदाज़ा सही निकला, गाड़ी खराब है, स्टार्ट नहीं हो रही है हलो, मैं सर, सिर दिलनी दर आईए स्टार्ट, मैंने तो बिच्छ भी यहां से भागते हुए देखे, सर बिच्छू? अगन तीनों की मौत स्टार्ट, मैं तो बिच्छू के जह से हुई है या तर इसी और चीज से तो अपर सालों की बताएंगे सालों के, इस बर खालीयाद जाने के लिए नहीं आया हुए अर यार कभी खालीयाद भेजा है मैने तुमको ना कभी पहले भेजा है ना आज भेजूँगा को तो एक एक बिच्छू रख दू सबके हाथ में बिच्छू? जी यह, बिच्छू यह देखो जानती हुए क्या है? बिच्छू का डंक? जी नहीं यह बिच्छू का डंक नहीं है यह छोटासा इंजेक्शन है इतना छोटासा इंजेक्शन जो दिखता बिच्छू का डंक की तरह से है मगर विच्चु का डंक है नहीं सर यानी किखुनी ने इस इंजेक्शन का इस्तमाल लोगों पर विच्छु के डंक की तरह किया exactly और उसने उस इंजेक्शन पर विच्छो का जहर भी लगाया था लेकिन नैच्रल जहर ने सिंटिसाइज जहर लाब में बनाया हुआ तो फिर जरूर किसी बिच्चू के जहर से ज्यादा जहरिला होगा ये ज्यादा जहरिला जो इस इंजेक्शन के जरिये इन लोगों को दिया गया ताकि हमें लगे कि ये किसी बिच्चू का डंक है एक बात और बस अभीजीत की जान भच गई सिर्फ इसलिए क्योंके अभीजीत के शरीर में कम मात्रा में जहर था बनिस पत इन तीनों लड़कों के जहर से इशा लेकिन सर ऐसा कोई करेगा क्यों हाँ सर किसी भी खून के पीछे जादा तर तीन ही वज़ा होती प्यार, पैसा या बदला मगर इस केस में तो ऐसा कुछ नजर नहीं आ रहा है वज़े जो कुछ भी हो हमें जल्दी से जल्दी इस खुनी को पकड़ना चाहिए जल्दी से जल्दी वरना निजाने कितने लोगों की जाने जाएगी सारू के? यह जो इसके बाजू पर निशान है कैसा निशान है? वज़, यह निशान किसी आदमी के हाथ का है किसी आदमी के हाथ का निशान? तो कहीं यह निशान उस खुने के हाथ का तो नहीं हो सकता है वज़ मैंने इसका प्रिंट निकाल लिया है बस इसकी रिपोर्ट आपको ब्यूराम बेशता हूँ ग्रेट वर्ट क्या ख्याल है अब तो नहीं कहोगे ना खाली हाथ बेशता हूँ अब एक कामचोर और भी काम है अब ये बता क्या तु जानता है किसी कमपनी के बारे में या किसी लिबारेटरी के बारे में जहां पर बिच्चु का जहर बनता है जानता है नहीं बस जहां तक मेरी जानकारी है इस शहर में तो क्या पूरे मुल्क में ऐसी कोई लेब नहीं हो सकती है जहां पर इस किस्म का जहर बनाया जा सके। सभी में टारेज़ है? अरे? फ्रेटी? अंकाज? जब के सभ कहा चले गए? तारीका जी का अप? तारीका जी कैसे हैं आप? मैं तो बिलकुल ठीक हूँ मैं इदरी ब्यूरो आया था अरे और कितना करूँ आराम भाई अरे देखे मैं तो गुच्सा मत करो मैं अच्छा मैं जल्दी चला जाओंगा यहां से नहीं यहां पर कोई देख नहीं रहा है और फॉरेंसिक में मैं भी आता हूँ सब निकल गए आथ ठीक है ना फिर तो आता ही हो दो मुलाकात हो जाएगी आपसे अरे अभी जी एसे हो तुम ने प्लान कैंसल यह यह सर अब ठीक हो सब अब काफी ठीक है सर कुछ दिन आराम कर लेते सब तीन तीन खोन हो गा है खोनी अभी भी खोम रहा है जब तक उस अलाकों के पीछे नहीं पहुंचाता सर हराम का कोई मतलब नहीं आँ यह बात तो है अब जीद उस रात जब यह सब हुआ तब का कुछ याद है तुम्हें असपास कोई था या कुछ देखा तुमने सर उस रात में यह से भी साब का पाप यह से सर वो सोमेशवले सर सर वो हलो हलो सर साथ एक सिगनल साथ काम है था यह सर हलो जी सर सर वो सोमेशवाले केस में दोनो गवाज थे हाँ सर उनको ट्रैक कर लिया है सर जी तिखीट जी नहीं एक को तो हमने रखा हुआ है अपने कस्टडी में और दूसरे अपिजीद क्या होगा तुम ठीक हो अलो अपिजीद अपिजीद ग गो ये है एए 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 कि समय एए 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 जाह एए इए मतलब उस वक्त तुम्हारे आसपास कोई भी नहीं था नहीं सर अगर तुम्हारे आसपास कोई भी नहीं था तो फिर उस खुनी ने वो सुई तुम्हारे शरीर के अंदर चुबो ही कैसे क्या Vet सुई के ऊपर कोई अच्छु का सेंथटीक जहर लगाकर यह सब कुछ कर रहा है मतलब सर कोनी सायद स्टं गन का इस्तिमाल कर रहा हां हो सकता है बिलकुल हो सकता है बड़ा चालाख है ये खुनी बड़ा चालाख है लेकिन unforgettable नहीं अबिशीद, एक बात तो है, कि ये जरूर खुद ही बिच्चु पकड़ता होगा, इकटे करता होगा, तो कभी ना कभी तो बिच्चु ने काटा होगा इसे, है ना, बॉइजन सेल से पता चल सकता है तेवन तो पौंगी है, अदेवन, आज इन से औक को कैसे जाद किया? मैं याद नहीं कर सकती क्या, मुझे तो लगा मैं आपको जॉप चाहत भात कर सकती हों हाँ, क्यों नहीं, बिल्गूल कर सकती है, कैसी है आप? मैं एक दाब मजब मैं, और आप? हाँ मैं भी एकदम मुझा मा अच्छ दोया भाई आप उस दिर हमेरी गोपलजाम सोसिटी वालों के लिए पीठरी लाये थे ना आपके लिए हमने खास जलेवी लाई है हाँ और सात्मी एकरमा करम फापड़ा भी हाँ हाँ इसके लिए आप सब को दिल से ठीक्यू अरे इसमें थैंक्यू की क्या बात है वैसे भी मिठाई खाने का मजा तो तब है जब वो मिल बाटके खाई जाए यह तो आपने एक टम सही बुला दया भाई अच्छ चल दया भाई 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 क्या है तो पाई को तुकर चले का टाम हो गया है और मुझे टीपिल बनाना है वरना भी मिठाव के बाहर का शुर कुछल खाते रहेंगे ठीक है वाई अच्छ जेतलाल को मेरी दुरत से नमस्कार कहिएगा ठीक है वाई थैक है राई अब जैसे इस केमिकल का टेमपरेचर एटी सिक्स डिग्री सेसियस के उपर जाएगा इसका रंग अपना बदलना शुरू हो जाएगा सर्थ सी एईडी वाले आए हैं सी एईडी वाले जी जी कही अफिसर क्या कर सकता हूं मैं आपके लिए डॉक्टर साब हम लोग यहां इसलिए आए हैं क्योंकि आपके अकसर ऐसे लोग आते हैं इलाज कराने जिनें किसी जहरीले कीडे मकौडे या बिच्चू ने काटा हो उसी के बारे में पता करना था जी हाँ क्या आपके किसी जान पहचान वाले को भी हाँ लेकिन आज हम एक मुझ्रिम की तलाश में आए हैं एक ऐसा इंसान जो अलग-अलग बिच्चूओं को पालता हो और फिर उनका जहर निकालके उने मिक्स करता है और और उस जहर का इस्तमाल वो मासूम लोगों पे करता है उनने मारने के लिए वो इंसान इतना निर्दाई इतना विल कैसे हो सकता है डोग्डर साब आप ये बताइए कि आपके इस क्लीनेक में विछले कुछ दिनों में ऐसा कोई ब इंसान या आया है जिसे बिच्वों ने काटा हो कहीं बार और वो भी अलग-अलग किसम के बिच्वों ने अलग-अल अगेश करके एक आदमी है जो यहाँ पर पहले भी तीन-चार बार आ चुका है विच्वों के जहर का इलाज करने के लिए और उसे जब भी काटा है अलग-अलग बिच्वों ने ही काटा है अरे हाँ इनने तो सोचा था कि उसे अलग-अलग बिच्व पकड़ने का शौक है कोई आदमी बिच्व पालने का शौक क्यों रखेगा आपके पास उसका अड्रेस या नंबर कुछ है नंबर और एड्रेस तो नहीं है पर आज वो यहाँ पर आने वाला है बिच्व के जहर का इलाज करवाने के लिए आएगा तो ज़रूर मगर अब उसका बचना मुश्कि कर दिया है तो पर ठीक है अब हम भी मिल लेते हैं इस बिच्वों के शौकीन से मुश्क व्यार अजीया नधीया करवाने कर दिया कि अश्क अशल था है वे नधीया नधींशी है किया सब्सके बाइच्व लेटाबेस किया अगर कोई मैच रहे ही मेला और तो और कोई भी गवाया कोई बिच्वाइश्या नेहीं है जिसका हाथ आसेट से जलाओ वो रहे कौन ये किसका हाथ हो सकता ये श्रिया कुछ न कुछ तो है जो हमारी आखों से छुट रहा है क्या? इंततार की घडिया ख़तम हो गई सर अब हम लोग हर वो चीज देख पाएंगे जो इंसानिक शमता से बाहर है तुमारी सब ये ठीक है मुझे लगाई था सर आप मेरी बात सुनकर मुझे ऐसा ही डाठेंगे लेकिन सर जब आपको पता चलेगा कि ये कौन है तो शायद खुश होकर आप मुझे प्रमोशन देंगे अच्छा ऐसा कौन सा थीर चलाया तुमने सर ये दामोदर्जी है दामोदर्जी ये उस हाथ को देखकर ये पता देंगे जो हमारा क्रिमिनल डेटाबेस नहीं बत अपाए मतलब तब तुम्हारा खबरी है अज नहीं सर मैं पामिस्तों सर लोगों के हाथों की रेखा मतलब हस्तर एखाय देखकर उनका भविष्य बताता हूं हस्तर एखाथ सर एक मौका तो दीजिए अगर आपको मेरी कला से संतुष्ति नहां हो तो मैं बिना पैसे लिए यहां से वापस चले जाओंगा सर आप एक पामिस्त को यहां ले आए हाँ देखो इस केस में हमें अंगुठे का निचान मिला है न तो मैंने सुचा की हस्तर एखा देखने वाले को बुला लेता हूं शायद हूँ हमारी तहकिकात को आगे बढ़ा सकता है अरे क्या बता हूं श्रया मेरा हाथ देखकर उसने बता दिया कि मैं अपनी वाइफ से बहुत दरता हूं उसके लिए हाथ दिखने की क्या जरूरत है दामदर जी जाई आप आप गले जिगे पर आगे कि अगा आप कि अग्व कि अग्व कि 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 एक इसी आदमी का हाथ लगता है मुझे कि अगर इसने अपनी अकल का गलत इस्तेमाल किया तो इंसानों के लिए यह बहुत बड़ा खत्रा बन सकता है गश्डा डुकर साब डोकर साब डोकर साब डोकर साब प्लीज आप मेरी मदद कीजिए। क्या हुआ? कान खचुली ले काकलिया, बहुत दर्द हो रहा है। गवरा मत, वाजा के लेट जाओ कान प्लीज आओ, मंगेश हो। क्या फिर से बिच्छों ने किस कर दिया क्या? आप तो जानते रहों, डाक्टर साब, मेरी और बिच्छों को ब्रेम काहनी है। प्रेम काहनी, एक प्रेम काहनी और भी है, CID और मुझरिम के बीच में CID? कि बीच के बीच दिया दिया दियो दिया दिया दियो क्या हुआ सर इस डेड है सर यह अचाने गिर्दे के साथ कैसे मर किया जिस बात का डरता पूरी वही हुआ है पिच्छों के जैर ने अचा दिखा दिया यह देखो बॉस इसके शरीर में कितना ज्यादा ज्यादा ज्यार भरा हुआ है सर यह जैर बीच्छों का हैं यह एकव बस्यां यह मं जर्ख गीच्छों के जैर्श्सित माः रह तो पड़ा है तो यह मंद ड़ा ही राता आसा ब्च्छों के जैर से औरों को मारता था और अब खुद भी मर गया Google घृ सा है जब अग्टेश ने बाकी लोगों को नहीं मारा है क्या मतलब है तुम्हारा? सर मंगेश के अंगूठे और हातों के निशान उस निशान से मैच नहीं करते जो हमें इस विक्टिम के शरीप पैसे मिले थे इसका मतलब खुनी कोई और ही है सर जरूर उस खुनी ने मंगेश को पैसे दिया होंगे इसलिए इस खुनी के कहने पर मंगेश ने ये बिच्वों का खेल रचा मगर सर एक बात समझ में नहीं आ रही है इस सब के पीछे खुनी का मकसद क्या हो सकता? मकसद जो भी होश रहा लेकिन हम मकसद के जरिये नहीं उन जहरेले बिच्वों के जरिये उस खुनी तब पहुचेंगे लेकिन पहले हमें ये पता लगाना चाहिए कि ये खुनी ये जहरेले बिच्व लाता कहां से है इकटा कहां से करता है सर शायद गने जंगलों में जाके बिच्चु पकाड़ता होगा गने जंगलों में? नई फ्रडी मुझे तो लगता है ये कोई ऐसे आदमी से खरिदता होगा ये सारे जहरीले बिच्चु जो तसकरी करता है जहरीले सांप, नेवले किडों के सर अगर ऐसा है तो फिर हम लोग इस तसकरी करने वाले तक पहुचेंगे कैसे? काम पे लगा दो अपने खबरियों को, लगा दो उनको काम पे, बाजार में खबर फैला दो कि कोई बड़ा ग्याक आया है जहरीले बिच्चु खरीदने के लिए जहरीले बिच्चु इसी एडी के ड्यूटी में क्या-क्या करना पड़ता है ए भाई, अरे जल्दी से एक जूज दे रहे बहुत कर मिये साधा ठंडा? ठंडा नहीं, बर अपने डालना साधा दे साधा अरे वासुरी कितने का दिया? कौन सा ये? ये बासुरी है दो सो रुपए का, लेकिन तेरे को मैं धाइसो में दूँगा अरे, मेरे लिए इतना महेंगा क्यों? क्योंके तेरे शर्ट का कलर मेरे को पसंद नहीं आया जा जाके शर्ट चेंज कर किया, वहना धाइसो रुपए में ले फैसे तो अब तू देगा लेटु भाइ का फोन आया था, बिच्छु तयार है, किना चाहिए? चालीस ठीक है, मिल जाएगा बात यादे ना, वैसा पूरा नकट चाहिए, चालीस लाग रुपएः एक बिच्छु कितने का है? फोन पे बताया था ना, पूरा पाइसा अपने को नकट चाहिए, चालीस लाग रुपएः चालीस लाग रुपएः चालीस लाग? इतना महिंगा? मंगता है तो लेनी तो रास्तानाब अरे ने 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 चाहिए मेर को हाँ, ठीक है तो एक गंटे बात आजा, मेरे साथ चल चूज़े पड़ाबट हाँ, यले हलो, तया सर, सर मैं हाथी बाभू मारक पे हूँ सर, रिजरक ताइम पे आजाना, अगर एने शेक हो गया तो यह लोग मेरों पर बिच्छु चोड़ देंगे उगसर यह चलना जल्दी कर चलने जल्दी आँ चलने जल्दी आँ चलने जल्दी आँ क्या भाई यह चलने जल्दी आँ यह चलने जल्दी आँ सुधागड़ा भे क्या भैक में? आँ पाले अरे छोड़ना भाई अपना यह कस्टमर है यहोगी ओंदे भाई काउड़ा नहीं ठीक है चलने चलना आजा अरे आजागड़ा क्या अचलना थो को आज भाई रे आजागणा यह रसा नुई अरे ना ना यहोगी आजागड़ा क्या चलने यह जोज़ो अजह चलने प्रोटे लट्टू भाई यही वो आगमी है जिसको बिच्छो बंगता है लट्टू यह केजा नाम है यह भाई का मजा कुड़ाता मरना है तुझे यह नाम पर मज़ जा काम से काम रख समझा अच्छा एक बात बता तुझे बिच्छु चाहिए क्यों मेरी शादी में है ना बाराती नाचे नहीं थे इसलिए बिच्छु चाहिए नचाने के लिए तु अपने काम से काम रख चल काम से काम रखता है पैसा रख एक मिट अच्छु पूरे चालीस लाख है वेरी गोड़ अच्छे काम कर इस बख से में भी चालीस के चालीस बिच्छु है चल ले जा हाँ अरे दर्यासर अभी तक आए नहीं क्या हुआ दर्गा है क्या नहीं नहीं पहले एक काम करो एक बिच्छु निकालो उसको नचा के दिखाओ ये तिमाग ठीक है ना तेरा दिमाग ठीक है चालीस लाग रुपए दे रहा हूँ बिच्छु नाचना मंगता है वनना मेरा पैसा वापस करो अवाज बंद कर एक फुटी कोडी वापस नहीं मिली कि तेरे को अगर बिच्छु चाहिए तो बखसा उटाना तो चल फुटी आज़ हुट वुली कि आवाज कहा से आए लिटार बाराथी आगे है बाराथी? मतलब मतलब C.I.D. C.I.D. मतलब कि वception कि रिखने! बहुआ कि लगा है, प्रतीक है। कि ए रखने! विच्छो का जायर बहुत बेच लिया तुने, अब CID का जायर चेपले साब, साब, गलती हुगी साब, माफ कर दीजा साब, मैं दो बारा यह गयर करनोनी काम नहीं करूँगा सिर्फ बिच्छो की तशकरी नहीं किया तुने, CID पर गोलिया भी चलाई है, समझा? गलती हुगी साब, तो बारा इसा नहीं करूँगा, एक मोका दीजिए साब मुझे सुधरने का अच्छा, ठीक है, बले यह बता के पिछले कुछ दिनों में कोई आदमी आया था तेरे पैस, बहुत सारे बिच्छो खरीदने के लिए आया तो था साब, लेकिन मैं जानता नहीं वो है कौन, का मिला था वो? बिड़नाइट पब साब उसने मुझे साब किसे सुनसान रास्ते पर डिलिवरी मंगवाई थी बिच्छो की नाम, नमबर, अड्रेस वगेरा है कुछ उसका? जी नहीं, लेकिन उसने बताय था के अगर उससे मिलना है तो पब में संदेश है छोड़ दे अच्छा? हाँ जब तो चल, संदेश देने का वक्त आ गया है चल हाँ माल आया? हाँ, युन्हें के सबसे जहरे ले विच्छु लाया हूँ, देखेंगा तो तबेद खुछ नजाएगी देखेंगे और पूछ पूछ, ला विच्छु ला हम दोनों भी विच्छु ही हैं, C.I.D. के विच्छु लाया हूँ C.I.D.? निकल! पाकर वसे! विच्छु देखें बहुते निकलुमु करें लाया हूँ निकलुमु करें आखेंगे अच्छ सेल लाग्वाँ पंकाष, इसे चल्दी सोस्प्रेड लेके ज़ए ज़ए झाल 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 प्रणम कहां तो भागीगा तो है विछ्चु कजयर देने का बहुच कह अख हो कहां तुछे थे प्रणम है तुछे और भागीगा तुछे है जेक्दिन का बहुत आप तुछें किस चीज का रिसर्च हो रहा था किस चीज का रिसर्च हो रहा था मगर मेरा असली टॉपिक ए इंसानी बिच्छों का अविश्खार करना था इंसानी बिच्छों हाँ लोगों को जहर देने के पीछे मेरा मकसद एक्सपरिमेंट था अलग-अलग लोगों पर अलग-अलग मात्रा में जहर कैसे असर करता है मगर जब सरकार को पदा चला कि कि मैं किसी गलत रिसर्च पर काम कर रहा हूं तो उन्होंने आर्थिक मदद देना पन कर दिया तो क्या गलत किया सरकार में तुम्हारे इस पागलपन की वज़े से कितने मासुम लोगों की जाने कई पता है उनको इसी गन से मारा ताना तुम्हें इसी गन से मैंने क्या गलत किया तुम्हारे इस पागलपन की एक हिस सजा हो सकती है आसर हुआ हुआ